प्रभु यीशु मसीह के नाम में आपको अनुग्रह, शांति और आशीष मिले। एक जज थे जिनका नाम चार्ल्स जी स्मिथ था और ये फ्लोरिडा के लेकलैंड नगर में इनका जन्म हुआ था। इनके फादर का नाम जॉन स्मिथ थे, स्मिथ था, जो क्यूबा से इमिग्रेंट बनकर अमेरिका में आए थे। और इसकी माता का नाम ईवा था, जो अमेरिका में रहने वाली अफ्रीकन थी। और इस ईवा के माँ बाप पहले गुलाम थे और इनके आठ बच्चे थे और चार्ल्स स्मिथ उन आठ में से एक था। और इसको अच्छे मौके मिले पढ़ाई के और कानून पढ़ने के। और ये स्मिथ जो थे वो लोगों की धार्मिक आज़ादी के बारे में काफ़ी संघर्ष करते थे और उसके लिए उन्होंने काफ़ी योगदान भी किया। ऐसे देश जहाँ पर धार्मिक स्वतंत्रता पूरी तौर से नहीं है, जैसे पाकिस्तान है, चाइना है, इजिप्ट है और हमारे देश में भी, तो इन चारों और और भी जगहों में इन्होंने कुछ न कुछ योगदान किया कि हर व्यक्ति को अपनी पूरी आज़ादी हो। और ये पहले व्यक्ति थे चार्ल्स जी स्मिथ जो 1988 ईस्वी में जुलाई 18 को ये पहले ऐसे वॉशिंगटन सुप्रीम कोर्ट के जज बने जो गोरा व्यक्ति नहीं था। इसको पहला अफ्रीकन अमेरिकन जज सुप्रीम कोर्ट का इसने उस पद को ग्रहण किया। और इससे पहले कि वो वॉशिंगटन सुप्रीम कोर्ट के जज बने तो शायद पहले किसी और ऊँचे कोर्ट में ये जज थे और उनके सामने एक ऐसा मुकदमा लाया गया जहाँ पर एक चौदह वर्ष का लड़का, फोर्टीन ईयर ओल्ड, उस लड़के ने उस पर जो इल्जाम था, जो सबूतों के साथ था कि उसने एक हत्या की और पाँच चोरियाँ की और एक चोरी की उसने कोशिश की।
और जो सबसे आ, बुरा जो उसका गुनाह था वो था जो उसने हत्या की थी, चौदह साल का बच्चा। और चार्ल्स सी, जी स्मिथ को जब उसका उसकी सजा लिखनी पड़ी और जजमेंट देना पड़ा तो वो व्यक्ति रो रहा था, वो टूट गया और वो जज रो रहा था क्योंकि लड़का चौदह साल का था। और ये एक अजीब बात लगती है कि एक जज रोने लगे, क्योंकि वो तो रोज ऐसे केसेस देखता है। लेकिन इस जज के मन में ऐसी तरस थी, ऐसा कंपैशन था, ऐसी समझ थी कि ये सिर्फ ये लड़के की गलती नहीं है, कई सारे हालात होंगे जिन हालातों ने इसको मजबूर किया होगा, ऐसी उसकी संगति होगी जिनके साथ रहकर वो इन चीजों को सीख गया होगा, और विशेषकर जो सजा उस पर सुनाई जा रही थी। ये मुझे नहीं मालूम है क्या सजा उसको सुनाई गई, लेकिन चौदह साल का था तो ऑब्वियसली कोई और कैटेगरी होती है, जुवेनाइल कैटेगरी होती है, लेकिन फिर भी सजा सख्त थी, इसलिए जज उस बच्चे की हालत को सोचकर रोने लगा। और इस घटना से मैं हमारे सृष्टिकर्ता के सत्य के बारे में भी सोच पाता हूं कि उस जज की जिस स्थिति में था वैसे ही हमारा सृष्टिकर्ता अपनी स्थिति में है। कैसे? परमेश्वर ने मनुष्य को अपनी समानता में बनाया और उसकी बड़ी दिल की इच्छा थी कि मनुष्य परमेश्वर के साथ करीबी संगति में रहे, लेकिन मनुष्य ने परमेश्वर की आज्ञा को तोड़ा, पाप किया, परमेश्वर से दूर हो गया, परमेश्वर की महिमा से रहित हो गया और मृत्यु इस संसार में आ गई। और मृत्यु सब पर हावी है। मनुष्य को परमेश्वर की उपस्थिति में आने की फिर परवानगी नहीं थी, परमिशन नहीं था। पापों की मजदूरी मृत्यु है। मृत्यु सिर्फ एक शारीरिक मृत्यु नहीं है, परंतु जो व्यक्ति अपने पापों में मरता है उसकी आत्मा हमेशा के नरक के दंड में, जिसको दूसरी मृत्यु कहती है, कहते हैं, चली जाती है। और यहां पर परमेश्वर भी दुखी होता है मनुष्य की सजा को देखकर, मनुष्य की स्थिति के बारे में सोच करके कैसे अनंत काल तक ये पीड़ा में रहेगा, जहां पर रोना और दांतों का पीसना है।
शुरुआत में उत्पत्ति छह अध्याय में Bible में लिखा है, जब परमेश्वर ने जल प्रलय पूरी पृथ्वी पर भेजा और सिर्फ़ एक आठ लोगों के परिवार को बचा के रखा मनुष्यों में। उससे पहले प्रभु के विचार क्या थे? और परमेश्वर ने देखा कि मनुष्यों की बुराई पृथ्वी पर बढ़ गई है और उनके मन के विचार में जो कुछ उत्पन्न होता है, सो निरंतर बुरा ही होता है। और परमेश्वर पृथ्वी पर मनुष्य को बनाने से पछताया, यानी उसको दुख हुआ और वो मन में अति खेदित हुआ। होशिया तेरह नौ में लिखा है, हे इज़राइल, तूने अपने आप को बर्बाद कर दिया है, परंतु मुझमें तेरी सहायता है। तूने तो अपने आप को बर्बाद कर दिया है। पाप को चुन के, घिनौने जीवन को चुन के तूने अपने आप को बर्बाद कर दिया है। लेकिन अभी भी एंड नहीं है, अभी भी आशा है। प्रभु कहता है, परंतु मुझमें तेरी सहायता है। प्रभु यीशु मसीह में एक पापी को सहायता आज भी, अभी भी, इस क्षण भी मिल सकती है। परमेश्वर की कभी इच्छा नहीं थी कि मनुष्य नाश में भेज दिया जाए, अनंत काल की पीड़ा में भेज दिया जाए। लेकिन पापों की मजदूरी ही वो थी। Charles Z Smith एक बहुत ईमानदार जज रहे और इसलिए दया करने पर भी वो उसकी बच्चे की सजा को घटा नहीं सकते थे। ना हम उसको बचा सकते थे कि चल मैं तुझे घर ले जाता हूँ, तेरा पालन पोषण करूँगा, वो नहीं कर सकते थे क्योंकि सजा सुनानी थी और सजा उसको देनी थी। तो इसलिए जो वो कर सकते थे उन्होंने किया, वो सिर्फ़ रोए, टूट कर रोए, क्योंकि वो सहायता नहीं कर पा रहे थे। लेकिन परमेश्वर जो सारी पृथ्वी का धर्मी और न्यायी जज है, ना केवल उसने मनुष्य के लिए रोया वो, परंतु उसने अपने पुत्र को इस धरती पर भेज दिया। और परमेश्वर का पुत्र प्रभु यीशु मसीह ने हमारे पापों की सजा को अपने ऊपर लिया, उस कलवरी के क्रूस पर। अपना पवित्र लहू हमारे पापों के प्रायश्चित के लिए, हमारे पापों को धोने के लिए उसने बहा दिया। और मृतकों में से तीसरे दिन वो जी उठा।
तो क्योंकि अब किसी और ने मेरी सजा को ले लिया है, इसलिए पृथ्वी का, सारी पृथ्वी का न्यायी जो हमेशा सही करता है, अब वो मुझे माफ कर सकता है। उसने मुझे माफ कर दिया है और कहा, जा बेटे, तेरे पाप क्षमा हुए, अब मुझ पर दंड की आज्ञा नहीं है, क्योंकि मेरी पीड़ा, मेरे दुख को परमेश्वर के पुत्र प्रभु यीशु मसीह ने क्रूस पर अपने शरीर में उठा लिया। जो नरक के दंड का की सजा मेरे भाग में थी, वो उसने अपने ऊपर क्रूस पर ले ली, जगत के लिए ले ली, ताकि अब जो कोई उस पर विश्वास करे वो नाश न होगा, परंतु अनंत जीवन पाएगा। दया और सच्चाई कभी मेल नहीं खा सकती, क्योंकि सच्चाई कहती है पापी को सजा मिले, दया कहती है पापी को बख्श दिया जाए, जो परमेश्वर की दया है। है ना, हमारी दया तो ऐसी होती है कि बस पापी को सजा ही मिले, लेकिन परमेश्वर की दया ऐसी नहीं है, क्योंकि वो मनुष्य से प्रेम करता है, मुझसे आपसे प्रेम करता है, लेकिन क्योंकि न्यायी है, कैसे दया कर देगा ऐसे? वो जज भी नहीं कर पाया। इसलिए कलवरी के क्रूस पर न्याय या सच्चाई और दया का मेल हुआ। है ना, लिखा है कि mercy and truth have met together, दया और सच्चाई ने आपस में मिलन किया क्रूस पर, और इसलिए आज परमेश्वर एक पापी को क्षमा कर सकता है। यशायाह एक में लिखा है, परमेश्वर कहता है, आओ हम आपस में वाद विवाद करें, तुम्हारे पाप चाहे लाल रंग के हो तो भी वे हिम की नाई उजले हो जाएँगे, और चाहे अर्गवानी रंग के हो तो भी वे ऊन के समान श्वेत हो जाएँगे। प्रभु यीशु कैसे भी दाग और धब्बे से भरा हुए पापी को अपने लहू से हिम के नाई श्वेत कर देता है, अगर वो पश्चाताप और विश्वास करता है। प्रभु यीशु आपको आशीष दे।